Hello friends, welcome to the family of smart school, easiest way of learning. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की मैराथन एक्सप्रेस, जिसकी है आज क्लास नंबर सेकंड। तो ये रहा आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। Ozone layer found in which atmospheric layer? जो ओजोन परत है किस एटमॉस्फेरिक लेयर में पाई जाती है? A mesosphere, B stratosphere, C thermosphere या फिर डी ट्रोपोस्फेयर। तो देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है। आपको पता है ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री, ठीक है। और ये जो हमारी सबसे पहली लेयर कौन सी होती है? जैसे आपको पता है हमारी पहली एटमॉस्फेरिक लेयर है जो अर्थ से हम जब ऊपर की तरफ जाते हैं तो ट्रोपोस्फेयर, तो उसके बाद आती है हमारी स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। जो ट्रोपोस्फेयर है वो रहती है पंद्रह किलोमीटर तक, और जो हमारी स्ट्रेटोस्फीयर है वो होती है पंद्रह से लेके अप्रॉक्सीमेट सिक्सटी किलोमीटर तक, ठीक है। तो जो ओजोन लेयर है ना हमारी, वो हमारी स्ट्रेटोस्फीयर में ही पाई जाती है। स्ट्रेटोस्फीयर में पाई तो जाती है, लेकिन कहाँ पे? उसके लोअर पार्ट में। जैसे पंद्रह से लेके थर्टी फाइव के अप्रॉक्सीमेट ये जो हमारी ओजोन लेयर है ये पाई जाती है स्ट्रेटोस्फीयर में, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ओजोन लेयर को जब डिस्कवर है कब किया गया था। देखिए, मैं जो आपको पॉइंट्स बता रहा हूँ वो आप नोट आउट करते रहिएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये हमारे, और ये ज़रूरी नहीं होता कि जो प्रीवियस ईयर में है वही definite question same to same हमारे इसी क्वेश्चन पेपर में आएंगे, ऐसा नहीं होगा। उससे क्या होता है कि हमें हिंट मिल जाता है कि जो एग्जामिनर का वो जो दिमाग है वो किस क्वेश्चन के अराउंड घूम रहा है, ठीक है। हमने क्या करना होता है, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए हैं उसके नियर अबाउट जितने क्वेश्चन हमारे बनते हैं वो सब हमने कवर करने होते हैं, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया, जो ओजोन लेयर है वो लोअर पार्ट में पाई जाती है स्ट्रेटोस्फीयर के, ठीक है। जो ओजोन लेयर की जो हम जो हमें मिलती है वो हमारी जो उसकी एरिया है वो मिलता है हमें पंद्रह किलोमीटर से लेके थर्टी फाइव या फोर्टी के अराउंड किलोमीटर्स में, ठीक है। स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है, ये बात कंफर्म हो गई है। अच्छा, एक और चीज़, जो ओजोन लेयर है उसकी जो थिकनेस है ना वो हर जगह सेम नहीं होती, वो जियोग्राफिकली उसकी जो थिकनेस है वो वेरी करती रहती है, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया जो ओजोन लेयर है वो नाइनटीन थर्टीन में उसको डिस्कवर किया गया था, ठीक है। और जो इसकी जो थिकनेस है वो उसकी, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि इसकी थिकनेस वेरी करती है, तो इसकी थिकनेस है वो वेरी करती है टू एम एम से लेके फाइव एम एम के बीच में, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया, जो इसकी जो थिकनेस है वो टू से लेके फाइव एम एम तक वेरी करती है, ठीक है। जो इसकी जो थिकनेस है उसको कैसे मेजर किया जाता है, जो उसको मेजर किया जाता है उसकी यूनिट होती है डॉब्सन। क्या होती है? Dobson, D O B S O N, Dobson, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर में आ चुका है कि जो ओजोन लेयर की जो हम विड्थ है, उसकी थिकनेस है, उसकी किस यूनिट में उसको मापा जाता है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है डॉब्सन। ये तो सिंपल था, मैंने आपको बता दिया कि ओजोन लेयर को स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है, ठीक है। अब ओजोन लेयर से जितने रिलेटेड क्वेश्चन है वो आपको पता होना चाहिए। जैसे उसकी डिस्कवरी कब हुई, उसको डिस्कवर्ड कब किया गया, 1913 में। उसकी जो थिकनेस है वो किस में वेरी करती है, टू टू फाइव एम एम में वेरी करती है। उसको किसमें मापा जाता है, उसकी कौन सी यूनिट होती है, उसकी यूनिट होती है डॉब्सन, ठीक है। ये सभी आपके क्वेश्चन क्लियर हो गए। देखिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि जो हम नंबर ऑफ क्वेश्चन है इसमें वही नहीं, लिमिटेड क्वेश्चन नहीं करेंगे हम। जो भी हमारा क्वेश्चन होगा उसके नियर अबाउट जितने क्वेश्चन सराउंडिंग में बनते होंगे वो सब हमने कवर करने हैं, क्योंकि हमने एग्ज़ाम क्रैक करना है। सिर्फ एग्ज़ाम में पासिंग मार्क्स लेके मतलब साइड पे नहीं बैठे रहना, हमने अच्छे नंबर स्कोर करके एक पोजीशन लेके आनी है वहाँ पे और अपनी जो एक गवर्नमेंट सीट है उसको रिजर्व करना है, ठीक है। तो जब भी आप पढ़ने बैठते हैं आप इसी एस्पेक्ट के साथ पढ़ने बैठिए कि जो आपने एक अच्छा स्कोर करके एक सीट निकालनी है। तो चलिए अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए आज मैंने इसमें ना कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन भी ऐड किए हैं, क्योंकि रीजनिंग और मैथमेटिक्स ये तो सब आते ही आते हैं, है ना। मैं अभी सोच रहा हूँ कि जो हम प्रीवियस से लेके आएंगे उसमें ये सब क्वेश्चन मिक्स करने हैं कुछ कुछ, जिससे आपकी साथ साथ में सब, सभी की रिवीजन होती रहेगी, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि select the option that is related to the third word in the same way as the second was related to the first word. इसमें क्या बोल रहा है कि जैसे थर्ड पे हमें हमें लिख रखा है आयरलैंड, तो आयरलैंड का संबंध नीचे दिए हुए चार ऑप्शन में से किससे है, जैसे कि लीबिया का संबंध है ट्राइपोली से, ठीक है। क्वेश्चन समझ आ गया। जो इसके चार ऑप्शन है, Moscow, second Dublin, C Oslo और डी है मैड्रिड। अब ये देखिए आपको इसमें ये देखना है कि जो लीबिया है उसका ट्राइपोली से कैसे रिलेशन है। आपको पता होना चाहिए जो ट्राइपोली है वो लीबिया की कैपिटल है, ठीक है। और लीबिया एक नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री है और जिसकी करेंसी है लीबियन दिनार, ठीक है। करेंसी है इसकी Libyan dinar, North African country है और ट्राइपोली इसकी कैपिटल है। तो अभी हमने क्या, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि जो आयरलैंड है इन चारों में से कौन सी ऑप्शन उसकी कैपिटल है। क्वेश्चन समझ आ गया आपको। ये देखिए अब जो मॉस्को है वो किसकी कैपिटल है, वो है रशिया की, ठीक है। तो ये तो नहीं होगा। अब ओस्लो किसकी है, वो है नॉर्वे की, इसलिए ये भी नहीं होगा। अब जो मैड्रिड है वो है स्पेन की, इसलिए ये भी नहीं है। तो बचा क्या हमारे पास, हमारे पास बचा डबलिन, तो यही हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। तो जो आयरलैंड की जो कैपिटल है वो हमारी क्या आएगी, डबलिन, ठीक है। ये एक यूरोपियन कंट्री है और इसकी जो करेंसी है यहाँ पे चलती, वो चलती है आयरिश पाउंड, ठीक है। कौन सी चलती है, आयरिश पाउंड।
और मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने कभी थोड़े दिन पहले वीडियो पोस्ट की थी जिसमें कि हमने एशिया कॉन्टिनेंट्स की सारी की सारी फिफ्टी कंट्रीज़ को कंप्लीट किया था, ठीक है। उसमें हमने उनकी कैपिटल, करेंसी और मैप लोकेशन को देखा था। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पे आके उसकी जो प्लेलिस्ट है उसमें देख सकते हैं, उसमें आपको एशिया कॉन्टिनेंट की सभी मिल जाएगी। और मैं जल्दी अभी एक यूरोपियन कंट्री पे जितने यूरोप कॉन्टिनेंट है जो, उस पर भी एक वीडियो लेके आ रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए इसकी मैप पे लोकेशन देख लेते हैं। देखिए ये रहा इसका मैप। सबसे ऊपर आपको दिख रहा है लीबिया। देखिए ये यहाँ पे हमें लीबिया दिख रहा है और ये जो हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट है ये उसका मैप है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस चीज़ को क्या बोलते हैं, आपको पता होना चाहिए, ये भी क्वेश्चन पेपर में आ चुका है। इसको बोलते हैं horn of Africa. Horn of Africa में कितनी कंट्रीज होती हैं? एक तो आती है हमारी सोमालिया, एक इथोपिया, यहाँ पे एक छोटी सी कंट्री आती है जिबूती, और उसके साथ एक और छोटी सी कंट्री है एरिट्रिया। ये चार देश मिलके हॉर्न ऑफ अफ्रीका बनाते हैं। ये दोनों क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं, ठीक है। इसलिए जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये हमारे जो क्वेश्चन हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए ये रहा इजिप्ट, और इजिप्ट भी एक हमारी ट्रांसकॉन्टिनेंटल कंट्री है जिसका ये कुछ हिस्सा जो मैंने मार्क किया है रेड रेड पेन के साथ, ये आता हमारा एशिया एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर, और जो इसके बीच में से यहाँ से सुएज कैनाल पास होती है, ठीक है। ये सभी आपके क्वेश्चन क्लियर हो गए यहाँ से। देखिए मैं बार बार आपको यही बता रहा हूँ कि हमने नंबर ऑफ क्वेश्चन नहीं करने, हमें सभी जो एक्सपेक्ट उसके पता होने चाहिए कि लीबिया कौन सी कंटिनेंट में आती है, इसकी कौन सी कैपिटल है। हो सकता है कि आपको जैसे अभी इसमें रीजनिंग में पूछ लिया उन्होंने कि लीबिया की ट्राइपोली है, इन्होंने बता दिया, तो हो सकता है नेक्स्ट पेपर में आपको ऐसे ही पूछ लेगा कि जो लीबिया है कौन सी कॉन्टिनेंट में आती है, या इसकी करेंसी कौन सी है, इसकी कैपिटल कौन सी है, ठीक है। इसलिए मैं आपको जो साथ में सराउंडिंग क्वेश्चंस बन रहे हैं वो करवा रहा हूँ, और ये आपका फ़र्ज बनता है कि आप उसको नोट आउट करते रहिए, ओके। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए ये भी एक रीजनिंग का क्वेश्चन है। इसमें हमें क्या किया हुआ, हमें इन्होंने दिया हुआ है कि हमें एक सीरीज़ कंप्लीट करनी है, ठीक है। ऊपर हमें एक सीरीज़ दे दी गई है और नीचे हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, कुछ बीच में फिलिंग द फिलिंग ब्लैंक्स हमें भरने हैं, तो हमें सीरीज़ को कंप्लीट करना है। अभी देखिए इसको करने का क्या ट्रिक होता है वो मैं बताता हूँ आपको। देखिए सबसे पहले आपने क्या करना है कि ये जो नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट्स हमें दे रखे हैं इनको काउंट करना है। अभी देखिए चलिए काउंट करते हैं इनको, two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty twenty two और ट्वेंटी फोर। देखिए अभी हमारे पास हो गए ट्वेंटी फोर।
एक आप मोटा मोटा ट्रिक याद रखिएगा कि जब भी हमें मोर देन ट्वेंटी अल्फ़ाबेट्स दे रखे होते हैं ऐसी सीरीज़ में, तो या तो उसकी चार की चार चार में डिवाइड होगी, उसके पार्ट्स बनेंगे, ठीक है, तो नहीं तो छः छः में बनेगा। लेकिन अगर ये ट्वेंटी फोर है तो हमें कोशिश करनी है कि जो इसके जो पार्ट्स हैं वो हमें कम बनाने हैं। तो कम कैसे बनेंगे, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। तो हमें इसके आइडिया एक हो गया, रफ आइडिया हो गया हमारे पास कि हमें इसके छः छः के चार पेयर करने हैं। तो देखते हैं छः छः के चार पेयर कैसे बन सकते हैं। सबसे पहले डी क्यू और डैश तीन पी एल एन, और ये बन गया तीन और तीन छः, मतलब एक हमारे पास ये पेयर बन गया, ठीक है। उसके आगे दो दो चार और दो छः, उसके बाद हमारा एक ये एन और डी तक पेयर बन गया, ठीक है। मतलब ये मैं इसको सही कर देता हूँ यहाँ पे, और ये डी तक यहाँ पे, ठीक है। फिर आगे तीन और एक चार, चार और दो छः, मतलब ये लास्ट फिर डी तक। फिर चला दो दो चार, ये सॉरी गलत हो गया थोड़ा सा, एक मिनट, एक दो तीन चार पाँच और छः, एक दो तीन चार पाँच और छः, हाँ ये जो लास्ट वाला है ये एन तक रहेगा, सॉरी ये एन तक रहेगा, ठीक है। और ये ल-, ये लास्ट ये डी तक रहेगा, क्योंकि हमने छः छः के पेयर बनाने हैं ना, तो काउंट कीजिए इसको, है ना, एक दो तीन चार पाँच छः, ये हो गया, ये भी छः हो गया, ये हो गया, और ये लास्ट ये पूरे का पूरा ये रहा, ठीक है। देखिए अब इसको आपको खुद ही हिंट मिल जाएगा जब आपने पेयर इसके कंप्लीट कर लिए ना, एक बार आपने इसके सही पेयर बना लिए, चाहे चार में चाहे छः में, तो ये क्वेश्चन आपका आधा तो वहीं पे सॉल्व हो गया। अब कैसे सॉल्व आ गया इसका मैं आपको बताता हूँ अभी। ये देखिए, जैसे आप पहला पेयर देखते हैं तो आपके लास्ट में क्या बन रहा है, पी एल और एन, ठीक है। और अगले पेयर में देखिए डैश एल और एन, और उससे अगले में देखिए पी एल और डैश, ठीक है, और सबसे लास्ट में पी डैश और एन। समझ आ गया आपको? क्या पता चला गया कि मतलब ये जो सीरीज चल रही है लास्ट वाले तीन में, ये चल रही है पी एल और एन की, ठीक है, पी एल और एन तीनों में चलेगा। अब देखिए फर्स्ट में तीनों कंप्लीट हैं, सेकंड में क्या हमारे पास पी की कम है तो हमने पी लिख दिया, ठीक है। फोर्थ में हमारे पास क्या है यहाँ पे, ये देखिए, ये मतलब डी के आगे वाले को छोड़िए, लास्ट में उसको कंप्लीट करिए, यहाँ पे एन आएगा, ठीक है ना, उसको हमने पी एल एन बनाना, और लास्ट जो ये बचा हमारे पास, यहाँ पे हमने लास्ट में एल लिखना है। अब सबसे पहले ये चेक कीजिए कि जो मतलब डैश वाले हैं हमारे पास, उसमें एल कहाँ पे आ रहा है। इसमें जो हमारे पास हमारे आंसर में आया वो है एल आया हमारा लास्ट में, पी एल एन तभी तो बनेगा अगर हम यहाँ पे एल लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शंस में दे-, देखिए कि सबसे लास्ट में एल कौन सी ऑप्शन में है, तो आपको ये दिखेगा कि एल हमारा सिर्फ हमारी ए ऑप्शन में है। तो देखिए एक तो तरीका ये है कि आपने शॉर्ट ट्रिक किया, एक आपने ऐसा चूज़ किया, जैसे आपको पता चल रहा है कि लास्ट वाले में एक ही है सिर्फ एल, और हमें पता कि हमारा एल ही आएगा क्योंकि P L N P L N यही सीरीज़ बन रही है, तो आप सीधा जा सकते हैं कि जो आपका जो सही आंसर है वो ए रहेगा, ठीक है। अगर आपको लगता है नहीं ये तरीका बिल्कुल सही नहीं है, डाउट है हमें, या हो सकता है कि जैसे यहाँ पे दो जगह टी दे रखे हैं तो वैसे होता, तो आप इसको पूरा भी सोल्व कर सकते हैं। देखिए अब इसको पूरा कैसे सोल्व करना है, पी एल एन तो लास्ट वाला कंप्लीट हो गया, ठीक है। अभी ये देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या चल रहा है, डी क्यू, ठीक है। इसका मतलब डी क्यू के आगे वाले का आप छोड़ दीजिए, यहाँ पे जो सेकंड वाला है ऑप्शन वहाँ पे आएगा डी, ठीक है। जैसे ये सेकंड वाला यहाँ पे डी आ गया, मैंने आपको पहले बताया था आंसर आपका यही आएगा, चाहे आप फिर से देख लीजिए, किसी भी ऑप्शन में सेकंड प्लेस पे डी नहीं है और ना ही लास्ट प्लेस पे एल है, ठीक है। तो यहाँ पे डी आ गया आपका सेकंड प्लेस पे, फिर थर्ड प्लेस पे क्या आया, पी आएगा, थर्ड पे फिर पी आ गया हमारा, ये देखिए, ठीक है, ऑप्शन मैच कर रहे हैं ना आपका। फिर उसके बाद डी के बाद क्या आना चाहिए, क्यू, यहाँ पे ध्यान से देखिए, और फिर यहाँ पे क्यू आ गया, ठीक है। और इधर क्या है, एल के बाद क्या आना चाहिए, यहाँ जहाँ मैंने मार्क किया अभी, एल के बाद आना चाहिए एन, ठीक है। और क्यू के बाद टी, जैसे पीछे चल रही है सीरीज, क्योंकि सीरीज तो सेम ही चलेगी ना, सीरीज थोड़ी ना आप चेंज कर सकते हैं, सीरीज को तो चेंज करना ही नहीं है आपने, इसलिए आपका यही आंसर बना और कोई आपका आंसर बन ही नहीं सकता, ठीक है। स्मार्ट स्टडी का मतलब क्या होता है कि आपने एक ऑप्शन देखा, वो जो डिफरेंट है सबसे, है ना, आपने लास्ट वाला एल निकाल लिया था, आपको पता है एल किसी में नहीं है, आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हैं, जैसे कि मतलब सेकंड वाला हमने फिर दोबारा निकाला था डी करके, है ना, तो डी डी भी किसी और में नहीं है। जब आपके दो छः सात में से दो ऑप्शंस मैच कर गए हैं, मतलब ये सात अल्फ़ाबेट दे रखे हैं, दो हमें मैच कर गए हैं, उसका और कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो हमें सीधा आंसर पे क्लिक करना है, हमें अपना पेपर में टाइम बचाना है, टाइम वेस्ट नहीं करना। स्मार्ट स्टडी का मतलब यही होता है कि अपना टाइम वेस्ट करना, ना कि टाइम, टाइम बचाना, ना कि टाइम वेस्ट करना। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 19, रीजनिंग का क्वेश्चन है ये भी। तो देखिए इसमें क्या हमें एक सीरीज दे रखी है twenty three thirty two sixteen, second line में है थ्री फोर फाइव और लास्ट लाइन में है seventy two one thirty two और क्वेश्चन मार्क। हमें क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि जहाँ पे क्वेश्चन मार्क है वहाँ पे क्या आएगा। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, eighty five, eighty, eighty eight, one sixty two. देखिए रीजनिंग में कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होते कि ये जो सीरीज़ है ये इस साइड को बनेगी या इस साइड को बनेगी, है ना। इसमें हमें खुद से दिमाग लगाना पड़ता है और क्विक डिसीजन लेना पड़ता है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं ये 23 से 32 बना और 32 से 16 बना, मतलब इसका कोई हमें रिलेशन समझ नहीं आ रहा। अगर हम 23 में 9 प्लस करते हैं तो ये 32 बना, लेकिन उसका फिर मतलब उसको हाफ करते हैं उसका, है ना, वन बाई टू करेंगे तो ये 16 आएगा। लेकिन ये कोई सेटिस्फैक्ट्री ये हमें रिजल्ट नहीं दे रहा, क्योंकि फिर अगर हम नेक्स्ट सीरीज में देखते हैं तो नेक्स्ट में हमारे पास क्या है कि 3 से 4 बना और 4 से 5 बना।
तो ये तो कोई बात नहीं बनी। तो अब हम क्या करते हैं, नीचे की ओर ट्राई करते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ याद रखिएगा, जब हमें पहले टर्म बड़ी दे रखी है, दूसरी छोटी दे रखी है और तीसरी टर्म दोनों से बड़ी दे रखी है, तो सबसे पहले जो हमने ऑप्शन ट्राई करना है वो हमने ट्राई करना है मल्टीप्लिकेशन का, ठीक है। कौन सा ट्राई करना है, मल्टीप्लिकेशन का। तो चलिए पहले देखते हैं मल्टीप्लाई करके, तो किस किस को मल्टीप्लाई करेंगे, हम करेंगे ट्वेंटी थ्री को थ्री के साथ, तो ये हमारे पास क्या बना, सिक्सटी नाइन, यही बना। तो अच्छा, अभी भी हमारे पास सेवेंटी टू नहीं बना, तो अब क्या करते हैं, जो यही हमारे पास नंबर है तीन, क्योंकि सेवेंटी टू कितना कम, अभी कितना हमें पीछे है, जो हमारा सिक्सटी नाइन हमारा नंबर आया है सेवेंटी टू से कितना पीछे है, तीन ही तो कम है, तो इसमें हम अपना जो है थ्री को प्लस कर लेते हैं। मतलब हमने क्या किया, जो मतलब सेवेंटी टू बनाने के लिए जो फर्स्ट टर्म है उसको सेकंड टर्म के साथ मल्टीप्लाई किया, ठीक है, और फिर दोबारा से जो सेकंड टर्म है उसको हमने यहाँ पे जोड़ दिया, हमारा सेवेंटी टू बन गया। चलिए देखते हैं कि जो हमारी ये सेकंड सीरीज़ है उसमें अगर ये कॉन्सेप्ट फॉलो हो जाता है तो यही कॉन्सेप्ट आगे भी चलेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, अभी हम करते हैं थर्टी टू को फोर के साथ, तो क्या बना ये एट और one two twelve, one twenty eight बन गया। तो क्या करना, अब सेकंड टर्म प्लस करनी है, तो लीजिए ये तो बन गया, ये आ गया हमारे पास वन थर्टी टू, ठीक है ना। तो यही तो बनाना था हमने वन थर्टी टू। इसका मतलब जो हम कंसेप्ट लगा रहे हैं अपना कि पहले हमने आपस में मल्टीप्लाई करना फर्स्ट और सेकंड टर्म को, और उसके बाद हमने सेकंड टर्म को ऐड करना है, तो यही बनेगा। ये हमारा हो गया सिक्सटीन फाइव ज़ा एट्टी, प्लस करेंगे फाइव, तो ये हमारे पास आ गया एट्टी फाइव, ठीक है। तो ये देखिए ऑप्शंस में कहाँ eighty five, option number A eighty five, simple है ना। देखिए मैंने आपको फिर से बता रहा हूँ, जो इसमें रीजनिंग है इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होगा, बस आपको क्विक डिसीजन लेना पड़ता है। क्विक डिसीजन आप तभी ले पाएंगे कि आपकी जो कैलकुलेशन फास्ट होगी, है ना। तो फास्ट कैलकुलेशन के लिए भी हमने आपके लिए एक दो अभी वीडियोस डाली हुई हैं और आगे भी डालते रहेंगे, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा, ठीक है। समझ आ गया ना ये वाला क्वेश्चन आराम से। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन कहीं पे भी कुछ डाउट लगेगा, कुछ आपको नहीं समझ आएगा, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं मैं जो नेक्स्ट वीडियोस की जो अभी ये हमारी जो चलती रहेगी मैराथन एक्सप्रेस, जैसे आप कमेंट करेंगे आपको कोई क्वेश्चन समझ नहीं आएगा, मैं उसमें आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, ओके। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। Three different position of same dice are shown, the faces of which are marked with the letter L M N O P and Q. Select the letter that will be the face opposite to the face having the letter M. तो इसमें क्या बोल रहा है, ये जो हमें तीन नीचे, ये इसमें क्या बता रहा है, जो ये तीनों नीचे डाइस है ना हमारे पास, ये एक ही डाइस के तीन अलग-अलग हिस्से हैं। जैसे डाइस आप जानते ही होगे ना, जो लूडो हम खेलते हैं उसमें एक डाइस होती है जिसपे एक दो तीन चार पाँच छः लिख रखा होता है, है ना, वही डाइस है। अब देखो आपको उसको, आप उस, उस डाइस को अलग-अलग पोजीशन में रख सकते हो, कभी एक ऊपर ले आओगे, कभी दो ले आओगे, कभी तीन ले आओगे, है ना, रख सकते हो ना।
तो बस वैसे ही ये अलग अलग फेसेस हैं डाइस के। तो उसमें हमें क्या करना है कि हमें ये बताना है जो एम है, एम के अपोजिट कौन सा लेटर आएगा या कौन सा फेस एम के अपोजिट आएगा, ठीक है। डाइस को अब करने का क्या आसान ट्रिक होता है मैं आपको बताता हूँ। आपने क्या करना है, सबसे पहले मिनिमम एक फेस या मैक्सिमम दो फेस ऐसे ढूंढने हैं जो तीन में से दो डाइस में सेम हो। मैंने क्या बोला कि तीनों डाइस में से कम से कम दो ऐसी डाइस ढूंढनी हैं जिनके मिनिमम दो फेस और मैक्स सॉरी मिनिमम एक फेस और मैक्सिमम दो फेस सेम होने चाहिए। तीन फेस सेम होंगे तो उसमें हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि तीनों फेस ही अगर सेम है तो, है ना, तो उसमें आप डिफ्रेंशिएट क्या कर पाएंगे। तो इसलिए मैक्सिमम दो और मिनिमम एक फेस। अब चलिए देखते हैं, जैसे हमने यहाँ पे लिया ओ और हमें यहाँ पे भी ओ मिल गया। अभी हमने क्या करना है, ये वाले का ओ यहाँ पे लिखा, उसके बाद हमने चलना है क्लॉकवाइज में, मतलब इस डायरेक्शन में, ठीक है। सबसे पहले जो कॉमन वर्ड है, अल्फ़ाबेट है, वो लिख लेना। उसके बाद हमने चलना है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ओ लिखा, फिर हमने क्यू लिखा और उसके बाद हमने एम लिखा। ये तो हो गया हमारी पहली डाइस, ठीक है। अभी हमने तीसरी डाइस लेनी है अपनी, ठीक है। अभी तीसरी डाइस में से हमने कॉमन लिखा ओ। सबसे पहले याद रखिएगा लिखना हमने कॉमन ही है। उसके बाद हमने क्लॉकवाइज चलना है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन यही होती है और हमने स्टार्ट ओ से ही करना है, मतलब सेम वर्ड से ही करना है। ओ के बाद आएगा एन और एन के बाद आएगा पी। अब देखिए ओ तो ओ सेम रहा, ठीक है। अब जो ये वर्ड एक दूसरे के नीचे लिखे हैं ना, ये एक दूसरे के ऑपोजिट वर्ड्स हैं, ठीक है। यही इसका ट्रिक क्या करने का। देखिए अब यहाँ से आपको पता चल गया क्यू के अपोजिट एन है, एम के अपोजिट पी है, और इसमें बचा क्या, एल बचा। तो जो बच गया वो किसके अपोजिट होगा, वो अपोजिट होगा जो कॉमन है, मतलब ओ के। एल अपोजिट है हमारा ओ का, और हमें पूछा क्या गया, किसके अपोजिट, एम के अपोजिट। तो एम के अपोजिट हमारे पास क्या निकला है, पी, है ना। तो चलिए देखते हैं पी हमारी कौन सी ऑप्शन में है। तो पी हमारा है ऑप्शन नंबर ए में। तो this is our answer option A. समझ आ गया ना आपको कैसे किया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following year did the Kakori conspiracy case take place, took place. यहाँ पे गलती से उन्होंने लिख दिया टेक प्लेस, यहाँ पे टुक प्लेस आना था, ठीक है। इसको ठीक कर लीजिएगा, अब यहाँ पे इसको काट के टुक कर लीजिएगा, ठीक है।
अब देखिए ये हमें पूछ रहा है कि जो काकोरी ट्रेन कॉन्स्पिरेसी है वो कब हुई थी। देखिए आपको पता होगा काकोरी कहाँ पे है। काकोरी एक लखनऊ के पास छोटा सा गांव है, ठीक है। तो लखनऊ कहाँ पे है? यूपी में। तो इससे आपको ये पता चल गया जो काकोरी है ये यूपी में इंसिडेंट हुआ है, ठीक है। ये भी आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कि काकोरी, इवन कि पूछा भी गया है एक पेपर में, जो काकोरी ट्रेन कॉन्स्पिरेसी है कौन सी स्टेट में हुई थी, ठीक है। तो आंसर क्या रहेगा इसका? यूपी में, ठीक है। तो कब हुई थी? देखिए ये हुई थी हमारी 9 अगस्त 1925 में। कब हुई थी? नाइन्थ ऑफ अगस्त 1925 में, ठीक है। तो ये तो रहा सीधा आपका ऑप्शन के यहाँ से आप सीधा आपने ऑप्शन इसको टिक किया और सीधा आप आगे निकल गए। लेकिन आपने ये वाला काम करना है पेपर में, ठीक है। जो पेपर आया आपने फटाफट देखा काकोरी है, नीचे 1925 है, तो आपने ऑप्शन टिक किया और आगे बढ़ गए। लेकिन यहाँ पे आपने ऐसे नहीं करना, यहाँ पे आपने क्या करना है कि आराम से रुकना है और जो सभी एक्सपेक्ट हैं उसके वो देखने हैं। देखिए 9 अगस्त आप कैसे याद रख सकते हैं? 9 अगस्त को आपको याद होना चाहिए कि जो नागासाकी पे जो सेकंड बॉम्ब है वो गिराया गया था, ठीक है। जापान के नागासाकी पे जो सेकंड बम है वो 9 तारीख को 9 अगस्त को गिराया गया था। और पहला कब गिराया गया था? वो गिराया गया था 6 अगस्त को, ठीक है। 9 अगस्त 1925 में काकोरी कॉन्स्पिरेसी हुई थी, ये चीज़ एक क्लियर होगी। इसके बाद ये किन्होंने की थी? ये की थी हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के मेंबर्स ने, जिसमें भगत सिंह और मतलब ये थे ना, मतलब इनकी एसोसिएशन थी जो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन है ना, 1925 में इन्होंने किया था, ठीक है। और अभी आपको हाल ही में ये काकोरी जो कॉन्स्पिरेसी है ये न्यूज़ में है, इस पे क्वेश्चन आ भी सकता है, इंपॉर्टेंट है ये। क्यों? क्योंकि जो हमारे सीएम हैं यूपी के श्री योगी जी, उन्होंने क्या किया है, जो काकोरी कॉन्स्पिरेसी है ना, इसका नाम चेंज ही है हाल ही में, और इसका नाम क्या रखा गया? इसका नाम रखा गया है काकोरी ट्रेन एक्शन। ये आप बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये नोट कर लीजिएगा। काकोरी कॉन्स्पिरेसी का नाम बदल के अभी कर दिया गया है काकोरी ट्रेन एक्शन। तो ये कब हुआ था? 9 अगस्त 1925 में। और किस एसोसिएशन के द्वारा की गई थी ये? वो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, ठीक हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 22, who among the following was appointed as the chairman of Telecom Equipment and Services Export Promotion Council in the year January 2021। ठीक है, अभी हमसे ये पूछा गया है कि जो TEPC नाम की काउंसिल है, इसका जो चेयरमैन है ये जनवरी 2021 में किसको बनाया गया था। तो देखिए जो इसका सही आंसर है, देखिए जो इसका सही आंसर तो इसका है option number B, option B में संदीप अग्रवाल इसके जो हैं चेयरमैन हैं। और अब जान लेते हैं थोड़ा सा TEPC के बारे में। TEPC एक ऐसा काउंसिल है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था, और किसके अंतर्गत लॉन्च किया था उसको? मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंडर।
ठीक है, आपको क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि जो फॉर्मेशन हुई है इसकी किसके अंडर हुई है। जो मेक इन इंडिया हमारा जो कैंपेन चलाया था श्री मोदी जी ने, ये उसके अंदर ही इसका जो इसको फॉर्मेशन की गई है इसकी। और जो इसके हाल ही में जो जनवरी 2021 में इसके जो चेयरमैन बने हैं वो बने हैं हमारे संदीप अग्रवाल। ओके, और इसका देखिए मेन काम क्या होता है, इसका जो मेन काम है इसके नाम से ही पता चल रहा है, जो टेलीकॉम इक्विपमेंट्स होते हैं और या सर्विसेज होते हैं उससे रिलेटेड उसको एक्सपोर्ट करने का, ठीक है, उसको एक्सपोर्ट करने का इसका जो मेन पर्पस होता है, ताकि जो हमारे जो देश की इनकम है, इकोनॉमी है, उसमें ग्रोथ हो सके। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, in which of the following year was the first rocket launch in in India. हमारे देश भारत में पहली बार रॉकेट को कब लॉन्च किया गया था? मैं सैटेलाइट की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे याद रखिएगा, हम यहाँ पे सैटेलाइट की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे रॉकेट की बात कर रहे हैं कि पहला रॉकेट भारत में कब लॉन्च किया गया था। 1963 में, 1977 में, 1948 में या 1973 में। देखिए मैं आपको बताता हूँ कि जो भारत का जो पहला रॉकेट है वो लॉन्च किया गया था केरला से। केरला की जो कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, वहाँ पे एक अरेबियन सी के पास जो अरेबियन का कोस्टल एरिया है वहाँ पे एक हमारा जो लॉन्च पैड है थुम्बा, ठीक है, क्या नाम है उसका, Thumba, T H U M B और ए, थुम्बा करके लॉन्च पैड है, यहाँ से लॉन्च किया गया था। ठीक है, और ये थुम्बा कहाँ पे पड़ता है, तिरुवनंतपुरम, जो कि कैपिटल है हमारे केरला की। तो कब लॉन्च किया गया था इसको? ये लॉन्च किया गया था 1963 में। ठीक है, नोट कर लेंगे, 1963 में भारत ने अपना पहला रॉकेट लॉन्च किया गया था, जो कि कहाँ से लॉन्च किया गया था, कोस्टल एरिया है ना, लॉन्च पैड का नाम है थुम्बा और कहाँ पे है, तिरुवनंतपुरम, जो कि कैपिटल है केरला की। तो चलिए अब केरला में अगर आ गए हैं तो केरला की बात करते हैं। केरला के सीएम कौन है? केरला के सीएम हैं पिनारई विजयन। क्या नाम है सीएम का? पिनारई विजयन। तो यहाँ के गवर्नर कौन हो जाते हैं? आप याद रखिएगा जो हमारे पूरे भारत में जितने भी गवर्नर हैं ना, उन सब में जो सिर्फ एक ही मुस्लिम है तो उनका नाम है आरिफ मोहम्मद खान, जो कि हैं केरला से। यह आसानी से आपको याद रहेगा कि जहाँ पे आप मुस्लिम नेम देखेंगे ऑप्शंस में अगर आपको दिया होगा, ये भी क्वेश्चन आता है गवर्नर्स पे, एक क्वेश्चन आता ही आता है स्टेट के गवर्नर्स पे, है ना, कि मतलब इस स्टेट का गवर्नर कौन है, बिहार का गवर्नर कौन है। मैं आपसे अभी पूछ लूँगा बिहार का गवर्नर कौन है, तो फागू चौहान, है ना। तो अभी अगर मान लो छत्तीस छत्तीसगढ़ का पूछ लेता हूँ मैं अगर, तो तो ऐसे मतलब आपको ये सब याद रखने हैं। ठीक है, आपने ये सब याद रखने हैं। तो मैंने अभी क्या बताया, केरला के गवर्नर कौन है, आरिफ मोहम्मद खान। ठीक है, तो चलिए अब ये बताइए, अगर रॉकेट की हम बात कर रहे हैं तो रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है?
रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? के सिवान को। के सिवान काफ़ी फेमस पर्सनैलिटी है, आपने इनका नाम तो सुन ही रखा होगा, है ना। ये हमारे जो इसरो है उसके फॉर्मर चेयरमैन, जिसको हम है ना, ISRO, Indian Space and Research Organisation के जो पूर्व चेयरमैन है के सिवान, उनको रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। ठीक हो गया। तो अब इसरो की अगर हम बात कर लेते हैं, देखिए आप ये मत सोचिएगा कि इसको मैं आगे आगे लेके जा रहा हूँ या है ना, इसको वीडियो को लंबा कर रहा हूँ। मैं आपको पहले बता रहा हूँ जितने भी सराउंडिंग क्वेश्चंस बनते हैं वो आपको करने ही पड़ेंगे, ये आपको पता ही होना चाहिए। और ये नहीं होगा कि आपको अगली बार भी यही पूछ लेगा कि इंडिया में भारत ने पहला रॉकेट कब लॉन्च किया था। ये आपको ये भी पूछ सकता है कि रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, और ये क्वेश्चन पूछे भी जा चुके हैं। गवर्नर्स में मैं बता रहा हूँ, और गवर्नर्स पे भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। और इसरो पे तो अभी हाल ही में जो हमारे R R B N T P C का एग्जाम हुआ उसमें तो काफ़ी क्वेश्चन इसरो पे ही पूछे गए हैं। चंद्रयान टू पे, चंद्रयान वन पे काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं उस पर, ठीक है। और ये इसरो में अभी हाल ही में जो चेयरमैन चेंज हुए हैं, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि इसके नए चेयरमैन कौन बने हैं। इनके नए चेयरमैन बने हैं एस सोमनाथ, ठीक है, याद रखिएगा एस सोमनाथ इसके नए चेयरमैन बने हैं। और इसरो की स्थापना कब हुई थी? 1969 में, ठीक है, 1969 में इसरो की स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। ठीक हो गया, याद रहेंगी ये सब चीज़ें। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 24, who among the following was appointed as MD of managing director of Life Insurance Corporation in Feb 2021। ठीक है, इन्होंने हमसे ये पूछा है कि जो एलआईसी के फरवरी 2021 में नए एमडी के रूप में किसे चुना गया। देखिए अब एलआईसी के बारे में आप याद रखिएगा कि जो एलआईसी का जो फॉर्मेशन है कब हुआ था? 1956 में। ठीक है, लिख लीजिएगा इसको, 1956 में इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी एलआईसी की। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। ठीक है, इसके जो चेयरमैन है उनका क्या नाम है? उनका नाम है एम आर कुमार। ठीक है, चेयरमैन अलग हैं, एमडी अलग होते हैं। एलआईसी में चार एमडी हैं, एक एमडी नहीं है, उसमें चार एमडी हैं और एक चेयरमैन है। और कौन है चेयरमैन उनके? एम एम आर कुमार। ठीक है, तो उसके जो एमडी हैं, जो देखिए चार तो हैं एमडी, लेकिन उन्होंने पूछा जो अभी हाल ही में फरवरी 2021 में चेंज हुए हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है, तो उनका नाम है सिद्धार्थ मोहंती। ठीक है, और ये तीन है ना, ये इनमें से कोई भी उनका एमडी नहीं है। ठीक है, चार एमडी तो बेशक हैं, मतलब सिद्धार्थ मोहंती के अलावा भी तीन और एमडी हैं एलआईसी में। ठीक है, और जो मैंने इनको आपको चेयरमैन है वो बताया एम आर कुमार करके, जो सिद्धार्थ मोहंती है वो अभी हाल ही में फरवरी 2021 में इनको अपॉइंट किया गया है। ठीक हो गया, चलिए क्वेश्चन नंबर 25।
ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। इसमें बताया गया है कि, पूछा गया है कि which phenomenon deals with the scattering of light by molecules of a medium when they are excited to vibrational energy levels. ठीक है, तो ये आपने जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती है वो कौन से इफेक्ट करके होती है, ये तो बहुत ही आसान है। देखिए ये तो छोटे-छोटे बच्चे को भी पता होगा, ये इफेक्ट किसने दिया था, रमन इफेक्ट, है ना। जो लाइट जो अलग-अलग होती है प्रिज्म में से अगर लाइट को हम पास करते हैं तो अलग-अलग सात रंगों में चलती है ना अपने, तो किसकी वजह से होती है स्कैटरिंग ऑफ लाइट, किसकी वजह से होती है, रमन इफेक्ट करके। ठीक है, अब चलो जानते हैं कि रमन इफेक्ट तो सब बच्चों को, बच्चे बच्चों को पता होगा कि रमन इफेक्ट करके लाइट स्कैटरिंग होती है, प्रिज्म में लाइट पास होती है तो वो स्प्लिट हो जाती है। तो अब हमें ये पता होना चाहिए कि रमन इफेक्ट कब हुआ था और इसके आगे क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, तो देखिए रमन इफेक्ट कब हुआ था, ये हुआ था 28 फरवरी, बहुत आसान है याद रखना इसको, 28 फरवरी 1928 में, मतलब जिस तारीख को हुआ था उसी साल को हुआ था। ठीक है, 28 फरवरी और 1928 में। ठीक है, इसी दिन सी वी रमन जी ने इसकी खोज की थी। और अब ये 28 तारीख कैसे याद रखनी है, आपको पता होना चाहिए कि 28 फरवरी को ही हमारे देश में नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। ठीक है, नेशनल साइंस डे मनाया जाता है हमारे देश में। ये भी क्वेश्चन, क्योंकि जो है ना इंपॉर्टेंट डेज पे भी क्वेश्चन आता ही आता है कि क्या इस तारीख को क्या होता है, 4 जनवरी को कौन सा दिन होता है, जैसे ब्रेल डे होता है, 4 फरवरी को क्या होता है, कैंसर डे होता है, है ना। 10 मार्च को क्या होता है, 10 मार्च को C I C I S F का रेजिंग डे होता है। तो 10 फरवरी को क्या होता है, जैसे पल्सिस डे होता है। तो ये क्वेश्चन आते हैं, मैं अलग से एक वीडियो लेके आऊँगा इस पर, उसमें हम क्या करेंगे, मंथ वाइज करेंगे, है ना, मंथ वाइज उसमें चलेंगे, जो भी 15 से 10 15 जो 10 15 दिन बनते होंगे एक महीने में उसको कवर करेंगे हम। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, 28 फरवरी को कौन सा दिन मनाया जाता है, नेशनल साइंस डे। और क्यों मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन 28 फरवरी 1928 को सी वी रमन जी ने जो ये फैक्ट की खोज की थी। ठीक है, अब आपको पता होना चाहिए कि सी वी रमन जी को, जो वो पहले एशियन थे जिनको फिजिक्स में नोबेल प्राइज़ मिला था, तो इनको नोबेल प्राइज़ कब मिला था, ये भी क्वेश्चन तो पूछ सकता है, है ना। तो इनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1930 में। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो सी वी रमन है ये दूसरे भारतीय थे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था। इनको फिजिक्स से साइंस में मिला, फील्ड में मिला था, और उनसे पहले किसको मिला था, श्री रविंद्रनाथ टैगोर को। किस पुस्तक के लिए मिला था, गीतांजलि के लिए। ठीक हो गया, गीतांजलि उनकी जो बुक आई नाइनटीन थर्टीन में, थर्टी में, थर्टीन में सॉरी, उन्नीस सौ तेरह में, उस बुक के लिए उनको वो मिला था, नोबेल प्राइज़ मिला था लिटरेचर में। और सी वी रमन जी को मिला था 1930 में नोबेल प्राइज़। ठीक है, और 1954 में जब भारत रत्न स्टार्ट हुआ था तो जो पहले, पहले जो फर्स्ट ब्लॉक, ब्लॉक था ना जिसमें मतलब भारत रत्न दिया गया था, उनमें इनका नाम भी था सी वी रमन जी को। ठीक है, याद होगी ये सब चीज़ें।
मैं इसलिए आपको बार बार बोलता हूँ, ये सब चीज़ें सुननी नहीं है, इनको याद रखना है, लिखना है इनको, तभी हमें तभी हम ये सब चीज़ें याद होगी। अदरवाइज़ हम नहीं लिखेंगे तो ये हमें आज याद रहेंगे, कल तक याद रहेंगी, फिर हमें एक दो दिन बाद हमें भूल जाएंगी। अगर आपने लिखी होंगी, नोट्स बनाए होंगे तो आप इसको रिवाइज करेंगे तो आपको फिर से मेमोराइज हो जाएंगी। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty six. Question number twenty six में हमसे पूछा गया है, who among the following cricketers is the brand ambassador of Jindal South West Steel as of January twenty twenty one. ठीक है, देखिए जो जिंदल साउथ वेस्ट स्टील के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हमारे Indian wicket keeper Rishabh Pant. ठीक है, ऋषभ पंत अभी हाल ही में काफ़ी चर्चा में है, इनके ऊपर काफ़ी क्वेश्चन बन रहे हैं, तो इनके बारे में सब कुछ जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंडियन क्रिकेट टीम में है ये और as a wicket keeper batsman खेलते हैं ये। ठीक है, अभी हाल ही में उत्तराखंड गवर्नमेंट ने इन्हें अपने स्टेट में स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है। ठीक है, Rishabh Pant has been appointed as the brand ambassador for Uttarakhand sports. ठीक है, ये भी इनके बारे में याद रखिएगा। चलो चलते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year was target Olympic podium scheme T O P S formulated by the ministry of youth affairs and sports. इसके ऑप्शंस हैं twenty thirty, two zero one three, two zero one five, two zero one four या दो हज़ार सोलह। देखिए जो टी ओ पी एस स्कीम है ना, जिसको हम बोलते हैं टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, तो ये हमारी जो स्टार्ट की गई थी ये की गई थी दो हज़ार चौदह से। और किसके द्वारा स्टार्ट की थी? ये की गई थी ministry of youth affairs and sports के द्वारा। अब चलिए देखते हैं कि ये स्कीम है क्या। ये देखिए एक फ्लैगशिप स्कीम है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च की है। जो फ्लैगशिप के स्कीम्स के बारे में भी क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो इसका मेन एम क्या था इसको लॉन्च करने का? इसको लॉन्च करने का मेन एम ये था कि हर साल अपने देश में से ऐसे बन ऐसे एथलीट्स को की सिलेक्शन करनी है कि जो मेडल ला सके ओलंपिक में। ठीक है, सरकार ऐसे एथलीट्स को चुनती है और उन पे इन्वेस्ट करती है। इन्वेस्ट इन द सेंस है उनको अच्छी ट्रेनिंग देगी, अच्छी फैसिलिटी देगी, अच्छा कोच प्रोवाइड करवाए करवाया जाएगा, जिससे ताकि वो ओलंपिक में जाएं और भारत के लिए मेडल ला सकें। ठीक हो गया। अभी देखते हैं इस स्कीम में हर एथलीट को, नोट कीजिएगा, इस स्कीम के अंतर्गत हर एथलीट को पचास हज़ार पर मंथ की राशि दी जाती है। ठीक है, each athlete gets an amount of rupees fifty thousand per month. ठीक है, और किसके लिए उसको दिया जाता है? ये दिया जाता है उसको उसके मेंटेनेंस के लिए, उसकी कोच फीस के द्वारा, कोच फीस के लिए और उसको जो भी बाकी रख रखाव के लिए। ठीक है, अभी आपको पता चल गया कि मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स के अंतर्गत आता है ये। और जो हमारे मिनिस्टर ऑफ यूथ अफेयर्स हैं वो कौन है? वो आपको पता ही है, हमारे अनुराग ठाकुर, अनुराग ठाकुर जी हैं बीजेपी से।
और अब ये क्वेश्चन आएगा कि अनुराग ठाकुर कहाँ से एमपी आते हैं वो? जो अनुराग ठाकुर हैं वो कहाँ से एमपी हैं? तो इसका क्वेश्चन आंसर है हमीरपुर। हिमाचल के हमीरपुर से वो एमपी हैं। ठीक हो गया। अब हिमाचल की बात करें हम तो हिमाचल के जो हमारे जो सीएम हैं वो कौन है बताइए? हिमाचल के जो हमारे सीएम हैं वो है जयराम ठाकुर। ठीक है, और गवर्नर कौन है? राजेंद्र अरलेकर। ठीक हो गया। 1956 में हिमाचल को यूटी का दर्जा मिला था और 1971 में इसको एज ए स्टेट इसको रिकॉग्नाइज किया गया था। नोट कर लेंगे पॉइंट, एक नवंबर 1956 में इसको यूटी का दर्जा मिला था। ठीक हो गया। इसकी कैपिटल की बात हम करते हैं तो इसकी कैपिटल में जो इसकी समर कैपिटल है वो है शिमला, और अगर विंटर कैपिटल की बात करते हैं वो तो है धर्मशाला। ठीक है, अब अगर हम उसके नेशनल पार्क की बात करते हैं तो जैसे पिन वाली है, इंदर किला है, शिमला शिमला नेशनल पार्क है, और यहाँ ग्रेटर हिमालय नेशनल पार्क है, वो सारे हमारे हिमाचल में ही आते हैं। ठीक हो गया। देखिए कितने क्वेश्चन बनते हैं। एक अगर आप कोई आप कोई चीज़ लिखते हैं या एक आंसर लिखते हैं आप, उससे आगे कितने क्वेश्चन निक, निकलते हैं। आपने यहाँ से अभी देखा कि हाँ अभी यहाँ पे लिखा हुआ है ministry of youth affairs and sports, तो आपने ये नहीं देखना कि अभी मैं करवा रहा हूँ आपने तो ही ये क्वेश्चन लिखने हैं। आपने अपना वे ऑफ लर्निंग ऐसे ही रखना है, पढ़ने का तरीका ऐसे ही रखना है। जब भी आप पढ़े, जहाँ से भी पढ़ रहे हैं आप, चाहे हमारे चैनल से पढ़ रहे हैं चाहे कहीं से भी पढ़ रहे हैं, आपने ये देखना है कि आपने जो एक क्वेश्चन नहीं करना, उस क्वेश्चन के आसपास जो भी मटेरियल आपको मिल सकता है पढ़ने के लिए ना, तो वो आपने इकट्ठा करना है। ठीक है, क्योंकि ये जरूरी नहीं होता कि जो आपको पढ़ाया जा रहा है कि सिर्फ उसी में से क्वेश्चन आएगा, उससे आसपास क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में क्या है। The scientific study of dreams is called. हम सब सपने लेते हैं ना, तो जो हम सपने लेते हैं उसकी साइंटिफिक स्टडी को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है ओनिरोलॉजी, बी मॉर्फोलॉजी, सी है एंटोमोलॉजी और डी है कैलोलॉजी। देखिए, जैसे अभी मैं आपको बार बार यही चीज़ बता रहा हूँ या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपने जो ये ये चार ऑप्शन दे रखे हैं ना, इन सभी के बारे में पढ़ना है। अब क्यों पढ़ना है, ये क्यों मैं बार बार ऐसे बोल रहा हूँ? देखिए, जैसे अभी मैंने आपको यहाँ पे क्वेश्चन एक दिया, ये प्रीवियस क्वेश्चन ही है, है ना। मैं आपको इसकी डेट बता देता हूँ एग्जैक्ट, ये है I think twenty fourth of August S S C के ये एग्जाम है प्रीवियस ईयर का, और ट्वेंटी ट्वेंटी वन का एग्जाम ये पेपर है। ये ये लेटेस्ट पेपर है जो अभी हाल ही में 2021 में हुआ अगस्त में, ठीक है, उसी का ये पेपर है एसएससी का। तो इसमें देखिए, अगर मैं आपको करा दूं, जो सिंपली मैं आपको ये बता दूं कि साइंटिफिक स्टडी ऑफ ड्रीम्स को क्या कहते हैं, मैं आपको सीधा इसका ऑप्शन बता देता हूं कि हाँ भाई ये ये ऑप्शन है इसका और न्यूरोलॉजी इसका आंसर है। तो चलिए, आपको क्या मॉर्फोलॉजी का आंसर पता होगा कि इसको क्या कहते हैं, एंटोमोलॉजी का पता होगा या कैलोलॉजी का पता होगा? नहीं पता होगा। इसलिए मेरा ये फ़र्ज बनता है कि जो हमारे पास ऑप्शंस हैं उससे रिलेटेड जो भी बातें हैं, जो मेरे को पता है, जो मैं आपको बता सकता हूँ, वो सब बतानी चाहिए।
ठीक है, ताकि आगे चल को चल के आपको आपको उस चीज़ का बेनिफिट हो। ठीक है, तो चलिए देखते हैं मॉर्फोलॉजी को क्या हम बोलते हैं। मॉर्फोलॉजी किस चीज़ की स्टडी होती है? अगर आपने किसी भी एनिमल, प्लांट्स या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साइज, शेप और स्ट्रक्चर की स्टडी करनी है तो उसको हम बोलते हैं मॉर्फोलॉजी। क्या बोलते हैं? मॉर्फोलॉजी। तो मॉर्फोलॉजी की क्या डेफिनेशन हुई? This is a scientific study of size, shape and structure of animal, plants and micro organisms. ठीक हो गया, ये समझ आ गया। किसी भी एनिमल, प्लांट, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के की शेप, साइज और स्ट्रक्चर की स्टडी करनी है तो वो होगा मॉर्फोलॉजी। तो एंटोमोलॉजी अभी क्या होता है? एंटोमोलॉजी होता है अगर आपने किसी भी इंसेक्ट के बारे में स्टडी कर रहे हैं, है ना, study of insects is called entomology. ठीक है, अच्छा उसके बाद कैलोलॉजी। कैलोलॉजी क्या होता है? This is scientific study of beauty. हाँ बिल्कुल सही सुना आपने, this is a scientific study of beauty. जो सुंदरता है उसकी जो साइंटिफिक स्टडी है उसको कैलोलॉजी बोलते हैं। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। और जो अब आते हैं हमारे क्वेश्चन की ओर, साइंटिफिक स्टडी ऑफ ड्रीम्स, वो क्या होगी? ओनिरोलॉजी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, according to which of the following articles of the constitution of India can the parliament amend the constitution. नीचे दिए हुए किस आर्टिकल के अंतर्गत पार्लियामेंट में जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें अमेंडमेंट की जाती है? बहुत ही सिंपल ये है क्वेश्चन। देखिए जैसे आप सब बच्चे कोई भी ना कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी तो कर ही रहे होंगे, है ना, तो आप सब के लिए ये तो क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आप सबको पता है ये आर्टिकल है 368 जो अमेंडमेंट का। अच्छा अब मेरे को ये बताइए कि ये कौन से पार्ट में आता है? ये आता है पार्ट नंबर 20 में। ठीक है, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कितने पार्ट्स हैं, नंबर ऑफ पार्ट्स कितने हैं हमारे, वो हैं 22। ठीक है, और नंबर ऑफ शेड्यूल्स की बात करें तो नंबर ऑफ शेड्यूल्स कितने हैं, वो हैं 12। ठीक है, अच्छा मेरे को ये चीज़ बताइए, जो ओरिजिनली जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार हुआ था उस टाइम पे हमारे कितने शेड्यूल थे? ओरिजिनली हमारे पास 8 शेड्यूल थे। ठीक है, याद रहेगा। जो अभी ये अमेंडमेंट है वो है पार्ट नंबर 20 में। टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स हमारे 22, टोटल नंबर ऑफ शेड्यूल्स हमारे 12 हैं, और जो ओरिजिनली हमारे शेड्यूल्स थे वो थे 8। ठीक है, सही हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए फिर। ये लीजिए आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है thirtieth question, which of the following is the only floating national park in India and the world.
Option number A Balpakram national park, option number B Keibul Lamjao national park, option three Nagarhole national park and fourth option is Gugamal national park. देखिए जो नेशनल पार्क का ये जो टॉपिक है ना, नेशनल पार्क्स इन इंडिया, ये एक बहुत ही ज़रूरी टॉपिक है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इससे कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे। जैसे हो गया नेशनल पार्क हो गया, डैम्स हो गए, रिवर हो गया, है ना, तो मतलब ये इस पे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं और पूछे जाते हैं। क्योंकि देखिए जनरल स्टडी में, स्टैटिक में इतने इतने टॉपिक होते हैं ना, उन सब में से क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा वो, है ना। इसमें से क्योंकि एक एक दो दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे और ये इसको हमने छोड़ना नहीं है, इसको हमने धीरे धीरे करके हम सभी वीडियोस में इसको कवर कराएंगे। हम कॉन्स्टिट्यूशन पे वीडियोस लेके आएंगे, उस पर हम लेके आएंगे, नेशनल पार्क्स पे लेके आएंगे, one by one one state करके, सभी स्टेट इकट्ठे नहीं करेंगे हम, ठीक है, वन वन स्टेट करके उसको विद ट्रिक्स हम इनको याद करेंगे। अब चलिए अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए इन्होंने क्वेश्चन में भी आपको साफ कर दिया है, जो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है भारत का और पूरे वर्ल्ड का, हमारे देश में एक ऐसा फ्लोटिंग पार्क नेशनल पार्क है जो कि पूरे वर्ल्ड में इकलौता पार्क है, ठीक है, और वह अपनी स्टेट में भी सिर्फ अकेला ही नेशनल पार्क है, उस स्टेट में एक ही नेशनल पार्क है और उसका क्या नाम है, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, ठीक है। तो अब इसके बारे में जानते हैं ये कौन सी स्टेट में है। ये है हमारा मणिपुर में। कहाँ है हमारा? मणिपुर में, ठीक है, याद रखिएगा। नेशनल पार्क जो floating national park in India and in the world is Keibul Keibul Lamjao national park, और वो कहाँ पे है? ये है मणिपुर में। अच्छा मेरे को ये बताइए ये कौन सी लेक पे है, ये कौन सी लेक लेक में है ये बना हुआ ये? तो ये है हमारा बना हुआ लोकतक लेक। जो लोकतक लेक मैं आपको लिखवा रहा हूँ ना अभी, ये क्वेश्चन हाल ही में जो आरआरबी एनटीपीसी का सीबीटी वन का एग्जाम हुआ इसमें ये पूछा गया है कि लोकतक लेक कौन से स्टेट में पड़ती है या कौन से नेशनल पार्क में आती है, ये किसको कवर करती है, ठीक है, ये आपको याद रहना चाहिए। ये लोकतक जो लेक है ये मणिपुर में है और ये केबुल लामजाओ नेशनल पार्क मणिपुर का इकलौता नेशनल पार्क है और इकलौता पूरे भारत का और पूरे विश्व का इकलौता फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, ठीक है, याद रहेगा आपको। तो इसकी जो देख लेते हैं, इसकी जो मणिपुर की लोकसभा की दो सीट्स हैं, राज्यसभा की एक सीट है और और इसकी क्या है, इसके गवर्नर कौन है, ला गणेशन, इसके एल ए गणेशन इसके गवर्नर है यहाँ के, ठीक है। अच्छा चलिए अब देखते हैं बाकी जो हमारे ऑप्शंस दे रखे हैं हमें। बलपाक्रम नेशनल पार्क ये कहाँ पे पड़ता है, ये आपको पता होना चाहिए, ये हमारा है मेघालय का, ठीक है, ये तो हमारा सही ऑप्शन है ना, ये मैंने बता दिया आपको, ये मणिपुर में है। ऑप्शन नंबर ए कहाँ पे है, मेघालय में। ये नागरहोल नेशनल पार्क ये कहाँ पे है, ये है कर्नाटका में।
कहाँ है? कर्नाटका में। ये गुगामल नेशनल पार्क कहाँ पे है? ये है महाराष्ट्र में। ठीक है, हम ऐसे करेंगे, हम ना स्टेट वाइज करके ना एक एक स्टेट को करके वो करते रहेंगे, नेशनल पार्क सारे कवर करेंगे। उससे हमें क्या रहेगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगी और हमें याद हो जाएंगे। और हम जो करेंगे नेशनल पार्क ये विद ट्रिक्स करेंगे जो हमें आसानी से याद रहेंगे। ठीक हो गया, समझ आ गया ना अभी। जो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है कहाँ पे है? ये लोकतक लेक में है ना। और कहाँ पे, कौन सी स्टेट में है? मणिपुर में है। मणिपुर में लोकसभा सीट्स कितनी है? दो हैं। और राज्यसभा की सीट्स कितनी है? एक है, है ना। सब कुछ हो गया अभी। चलिए, अच्छा मेरे को लग रहा है कि अभी एक सेशन काफ़ी लंबा होगा, तो ऐसे करते हैं, ये जो आप ये वाला थर्टी वन क्वेश्चन है ना, इसको आप होमवर्क के लिए रख लेते हैं। ठीक है, आप कोशिश कीजिएगा इसका जो आंसर है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आपको पता होगा तो ठीक है, नहीं भी पता होगा तो उसमें इसका कल आंसर आपको डिस्कस करूंगा। तो ये क्वेश्चन क्या है, ऑल मॉनेटरी ट्रांसफ़र और kind sent by migrants to their place of origin are called. इसका देखिए मतलब क्या है कि जैसे सपोज कीजिए एक स्टेट में दूसरी स्टेट से कोई काम करने गया, जैसे हम ही हैं, हम अपने घर से कहीं बाहर जाते हैं काम करने, किसी दूसरे शहर में, किसी दूसरी स्टेट में, हम अपने घर अगर पैसे भेजते हैं, है ना, तो उसको क्या कहा जाता है? ड्राफ्ट्स कहा जाता है, रेमिटेंस कहा जाता है, बिल्स कहा जाता है या पेमेंट्स कहा जाता है। ठीक है, ये एक बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, मतलब बैंकिंग से रिलेटेड इन द सेंस ये है कि ये जो मतलब टर्म्स है ना, ये बैंकिंग में यूज़ की जाती हैं टर्म्स ये। ठीक है, बैंकिंग सेक्टर में, फिनांस सेक्टर में आप बोल सकते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइएगा, अगर नहीं पता होगा तो मैं कल जरूर डिस्कस करूंगा। तो ठीक है, ये आज का सेशन यहीं तक रखते हैं। तो ठीक है, अगर सेशन आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। और हाँ, अगर चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.